त्रिबुच की एक प्रापर्टी है कि किसी त्रिबुच की दो बुजाओं की लंबाई का योग तीसरी बुजा की लंबाई से बड़ा होता है आईए इसे हम एक छोटी सी एक्टिमिटी के माध्यम से सीखने की कोशिश करें यहां हमारे पास दो बुजाएं हैं लेकिन ये दोनों इतनी छोटी हैं कि आपस में मिल भी नहीं बा रहे हैं यानि जो तीसरी बुजा है ये दोनों बुजाओं का योग तीसरी वाली बुजा से छोटा है तो हम देखेंगे कि कहीं पर भी ये त्री भुज बनना संभब नहीं हो पा रहा आप देख रहे हैं एक भुजा ये, दूसरी भुजा ये, तीसरी भुजा ये लेकिन यदि हम इनको कहीं भी गुमाएं तो त्री भुज नहीं बन पा रहा क्योंकि इन दो भुजाओं की लंबाई का योग इस तीसरी भुजा की लंबाई से छोटा है आएए देखें कि यदि दो भुजाओं की लंबाई का योग तीसरी भुजा के बराबर हो जैसा कि आप यहां देख पा रहे हैं इन दो भुजाओं की लंबाई का योग तीसरी भुजा की लंबाई के बिल्कुल बराबर है तो भी हम देखेंगे कि कहीं पर भी त्री भुज नहीं बन पा रहा आएए अब हम कुछ और भुजाए लेते हैं यहां पर आप देखेंगे कि यह दोनों पीली भुजाओं का योग तीसरी भुजा से बड़ा है इसलिए इनको हम जब थोड़ा दूर एक्स्टेंड करेंगे तो यह एक त्री भुज बन पा रहा है इसी प्रकार से इन दो भुजाओं की लंबाई का योग इस तीसरी भुजा की लंबाई से बड़ा है इसलिए जब हम इनको आपस में मिलाएंगे तो यह भी एक त्री भुज बन पा रहा है तो इस एक्टिविटी में हमने यह देखा कि एक त्री भुज की लंबाई एक त्री भुज में दो भुजाओं की लंबाई का योग तीसरी भुजा की लंबाई से बड़ा होता है